जिला कांग्रेस कमेटी ग्रामीणों के द्वारा सोलह मार्च को रामपुर विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत ग्राम सतरेंगा में सांसद ज्योत्सना महंत की मुख्य आतिथ्य में कांग्रेस कार्यकर्ताओं की बैठक आयोजित करी गई, जिसमें मुख्य रूप से कांग्रेस की सरकार बनने पर युवाओं, महिलाओं और किसानों के लिए पांच पांच गारंटी सभी होंगी। आत्मनिर्भर सुरेंद्र जायसवाल ने कहा कि यह सब तभी संभव है जब देश का लोकतंत्र की बागडोर सही हाथों में हो और कांग्रेस ने जो कहा है वह किया भी है। अतएव लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी को पूर्ण बहुमत के साथ संसद भवन में पहुंचाने का दायित्व देश के जागरूक नागरिकों का है। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के निर्देशानुसार कांग्रेस पार्टी के द्वारा घोषित युवाओं, महिलाओं व किसानों को दी जाने वाली गारंटियों के संबंध में बताएं कि केंद्र ने कांग्रेस की सरकार बनती है तो देश के युवा, महिला व किसानों को पांच पांच गारंटियों का लाभ देकर आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। जायसवाल ने अपने वक्तव्य में बहुत सारी बातें और यदि उनकी सरकार बनती है तो उनका मैनिफेस्टो क्या है और वह किन किन गारंटियों को पूरा करेंगे, इस पर विस्तृत रूप से चर्चा करी है। देखिए संवाददाता chitralekha Shrivas की यह रिपोर्ट।
तैयारी क्या करना, हम लोग तो पहले से ही तैयार हैं, हमारे कार्यकर्ता तैयार हैं। अभी अभी विधानसभा से हम लोग निपटे हैं और उसके बाद फिर लोकसभा का चुनाव आया तो हमारे कार्यकर्ता तो हमेशा ही तैयार रहते हैं और सब सब तैयार हैं।
मैडम
कांग्रेस कार्यकर्ता सम्मेलन के बारे में बताएंगे किस प्रकार रहा आज आपके द्वारा।
यहाँ हम लोग ने बूथ स्तर के लोगों को भी बुलाया था, क्योंकि ये लोकसभा चुनाव इतना बड़ा चुनाव होता है कि बिना कांग्रेस कार्यकर्ता के यहाँ पर कुछ भी संभव नहीं होता है।
जी जी
तो उनको बुलाकर हमने उनकी कुछ बातें सुनी और हमकी बातें सुनाई कि किस तरह से हमको ये लड़ना है।
जी
बस यही।
मैडम पिछले बार छब्बीस हजार वोटों से लीड था आपका, इस बार कितने से वोटों से लीड रहेगा?
देखिए, ये तो कोई नहीं बता सकता कि कितने से लीड रहेगी, ये नहीं बता सकते, लेकिन हमारे कार्यकर्ता हैं तो हम भी हैं, हमें पूरा भरोसा है अपने कार्यकर्ताओं।
हम फिर भी कोई इस बार।
मैडम, बाहरी और बहू में जनता किसे पसंद कर रही है?
<laughs> देखिए, ऐसा है, मैं तो एक सामा, सामाजिक और सामान्य महिला हूँ, तो ये हमारे यहाँ की जनता का स्नेह मुझे मिला और मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि यहाँ की जनता और यहाँ की महिला बहनें, यहाँ के भाई जो मुझे भाभी भी कहते हैं, दीदी भी कहते हैं, चाची भी कहते हैं, तो ये मुझे ही पसंद करेंगे।
मोदी की मोदी की गारंटी में भी सभी महिलाओं को एक हजार रुपया नहीं मिला है और सभी को देंगे बोले थे, इस पर अपना विचार।
अब देखिए, उनकी बातें वो जाने, हम तो हमारी बातें जानते हैं। हम अपनी महिलाओं को एक लाख रुपए एक साल में हमारी सरकार बनी तो हम देंगे, ये हम गारंटी लेते हैं और हमारी गारंटी पक्की होती है, झूठी नहीं।
जी।